नमस्कार किसानवाईयो आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूटीब चैनल एक्टीब किसान पे किसानवाईयो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं धान के फसल में अच्छी ग्रोथ के लिए धान के फसल में जाद से जाद कल्ले कैसे ला सकते हैं धान की अच्छी हड्याली को कैसे मेंडिन कर सकते हैं इसके बारे में बात करने वाले हैं तो धान के फसल में जो जितने ज़्यादे कल्ले होंगे क्यागी हम सभी किसानों को पता है कि धान के फसल में जितने ज़्यादे कल्ले आएंगे उतने ज़्यादे उसमें बालिया आएगी उतने ज़्यादी हमारी उपज होगी तो आज के इस वीडियो में उसी ट्रॉपिक पर बात करने वाले हैं कि जादा से जादा कल्ले कैसे ला सकते हैं जादा से जादा हड़ियाली कैसे ला सकते हैं अपने धान के फसल में आपके धान के फसल में जो आपके खेत का मिट्टी का पिएच है वो या तो बढ़ जाता है या तो घड़ जाता है धान के फसल के लिए उप्यूकत जो पिएच होना चाहिए वो सारे 6 सारे 7 के बीच होना चाहिए अगर सारे 6 सारे 7 के से उपर चले जाता है तो उस समय क्या हो तो इस वज़े से हम लोगों को उसका सही रिजल्ट प्राप्त नहीं हो पाता है तो आज के इस वीडियो में हम इसी के उपर बात करने वाले हैं कि ऐसा कौन सा खात डाले अपने धान के फसल में जिसके वज़े से हमारी जो पीच है वो भी मेंटेन हो जाए हमारे धान में सागरी का दानेदार को मिला कर डालना है अब इसका जो इस्तमाल है वो कैसे करना है किस तरीके से करना है सागरी का दानेदार को डालने से हमारे धान के फसल में क्या-क्या फाइदे होने वाले हैं सागरी का दानेदार में ऐसा क्या-क्या पोशक्त तो पाए जाते हैं तो उ एक परकार का समुद्री प्रकृति गुत्पाद है जो कि समुद्र में उगने वाले रेड और ब्राउन रंग के वीड्स से निकाला गया निचोर है यह प्रांड ग्रोथ प्रमोटर का काम करती है तो हमारे फसल पर सागरी का दानेदार हमारे फसल पर ना केवल प्रमोटर की भाति काम करती है बल्कि यह बहुत थी अधीक मात्रा में पोशक तत्वों की पूर्ति करती है जैसे नाइट्रोजन, फासपोरस, पोटेशियम, शल्फर, जिंग, पॉरन, लोहा इत्यादि अनिफ पोशक तत्वों की यह पूर्ति करती है जो हमारे फसल पर अधीक सावीत होती है इसका जो इसमीहें द्हान के फ़सल द्हान की फजल सकते हैं इससे बाऊप 15 कर सकते हैं जहस्ते कि आपको 30-35 केजी यूरीया प्रतियकर के इसांप से लेने रा किजेगा ताकि और भी किसानवाईयों तक ये वीडियो पहुत सके तो उम्मीद करते हैं आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दिया होगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ